Hello everyone, this is me HeenaVerma. आ गई हूँ मैं आप सबके सामने एक ऐसा मुद्दा या फिर एक ऐसा टॉपिक लेकर जो बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है हम सभी के लिए, चाहे वो लर्नर्स हो, चाहे वो स्टूडेंट्स हो या फिर वो कोई भी हो। क्या मैटर करता है भाई, हम देश के नागरिक हैं, हम इंडिया के सिटीजन्स हैं और हमें ये सब पता होना चाहिए कि क्या इंडिया में चल रहा है, क्या नहीं चल रहा, और अगर कुछ नहीं चल रहा तो वो कैसा चलना चाहिए, है ना, उसकी फंक्शनिंग क्या होनी चाहिए। तो मेरा आज का टॉपिक है supreme court ऑफ इंडिया ने एक जजमेंट दी है और वो जजमेंट किसके लिए दी है, वो दी है इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के लिए। किसके लिए दी है? इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के लिए। सबसे पहले आप, मैं आपको बता दूँ इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया करता क्या है। इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया जो है वो हमारे इंडिया में जितने भी इलेक्शंस होते हैं उन सबको रेगुलेट करता है, उन सबकी देखभाल करता है कि इलेक्शन जो भी हो रहे हैं वो अनबायस्ड तरीके से हों, प्रॉपर टाइम पर हों, कोई भी उनमें दिक्कत ना आए, प्रॉपरली ईवीएम मशीन्स वहाँ पे प्रेजेंट हों और सारी जो रूलिंग पार्टीज़ हैं वो एक दूसरे के साथ सही से रहें, कोई मिसबिहेवियर ना हो। तो ये सब इलेक्शन कमीशन का काम है। और साथ ही में मेन काम एक और है, जैसा कि अभी हमने सुना था महाराष्ट्र में क्या चल रहा था, पॉलिटिकल पार्टीज के बीच में डिस्प्यूट चल रहा था एक सिंबल को लेके, एक, एक इलेक्शन सिंबल को लेके पॉलिटिकल पार्टी के। तो जो इलेक्शन सिंबल है अगर उससे भी कुछ रिलेटेड पंगा होता है, मतलब उससे भी रिलेटेड कोई भी डिस्प्यूट है, तो उसको सॉल्व करवाने की जिम्मेदारी भी इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया की होती है। ठीक है, इस स्लाइड में आपको दिख रहा होगा कि मैं क्या-क्या लेकर आई हूँ। मैं यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया लाई हूँ, मैं यहाँ पे इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया की फ़ोटो लेकर आई हूँ, मैं यहाँ पे द्रौपदी मुर्मू जी की फ़ोटो लेकर आई हूँ जो हमारी प्रेसिडेंट हैं। यहाँ पे राहुल गांधी जी हैं लीडर ऑपोजिशन के, मतलब हमारे ऑपोजिशन से रिलेट कर सकते हैं आप इन्हें। साथ ही में मैं यहाँ पे मैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी की फ़ोटो भी लेकर आई हूँ और यहाँ पर है सीजेआई ऑफ इंडिया। ठीक है, सीजेआई ऑफ इंडिया आप सबको पता है, चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया जो सुप्रीम कोर्ट के सीनियर मोस्ट जजेस में से एक होते हैं और सबसे ऊपर वाले हायर लेवल पर होते हैं। अच्छा, ये टॉपिक था हमारा इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया से रिलेटेड। अब मेन चीज़ इस टॉपिक में क्या थी? इस टॉपिक में मेन चीज़ ये है कि Chief Election Commissioner का अपॉइंटमेंट कैसे हो, ये हमारे सुप्रीम कोर्ट ने बताया है कि किस तरह से Chief Election Commissioner का अपॉइंटमेंट होना चाहिए। तो क्या आज तक Chief Election Commissioner का अपॉइंटमेंट नहीं हो रहा था? हो रहा था, सब हो रहा था, लेकिन अब टाइम आ गया है वक्त के साथ चीज़ों को बदलने का, कुछ अमेंडमेंट्स करने का, कुछ अपने तौर तरीके बदल लेने का, हालात के साथ साथ, है ना। विद टाइम हम सबको चेंज करना चाहिए, चेंज होना चाहिए। तो इसी तरह यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट ने एक जजमेंट दी है जिसमें जिस तरह हम पहले Chief Election Commissioner को अपॉइंट करते थे उस तरह ना करके अब हम उन्हें दूसरे तरीके से अपॉइंट करें जिससे वो तरीका ज़्यादा अनबायस्ड हो, मतलब वहाँ पे कोई बायसनेस ना हो, उधर प्रॉपरली फंक्शन फंक्शनैलिटी हो सके, है ना? हर चीज़ का कोई प्रेशर ना हो और Chief Election Commissioner अपना काम प्रॉपरली कर सके बिना किसी के प्रेशर में आए हुए, बिना किसी के दबाव में आए हुए, चाहे वो रूलिंग पार्टी हो या फिर वो ऑपोजिशन पार्टी हो। ठीक है? तो ये है हमारा इलेक्शन कमीशन ऑफ़ इंडिया। साथ ही साथ मैं एक आपको एक छोटी सी जानकारी देना चाहूँगी। Twenty fifth January nineteen fifty twenty fifth January 1950 को हमारे इलेक्शन कमीशन बना था और इलेक्शन कमीशन हमारा बना था मतलब हमें वोट करने का अधिकार मिला था। तो ट्वेंटी फिफ्थ जनवरी 1950 को हम सेलिब्रेट करते हैं नेशनल वोटर्स डे। क्या सेलिब्रेट करते हैं? नेशनल वोटर्स डे आपको दिख रहा होगा यहाँ पे। क्या क्या सेलिब्रेट करते हैं? नेशनल वोटर्स डे कब करते हैं? ट्वेंटी फिफ्थ जनवरी को करते हैं। ठीक है? अब मैं आती हूँ supreme Court के जजमेंट पे। Supreme Court ने जजमेंट दिया है और ये जजमेंट दिया है पाँच जजेस की बेंच ने, पाँच जजेस की बेंच मतलब एक कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच ने जजमेंट दिया है कि कैसे इलेक्शन होना चाहिए Chief Election Commissioner का और ये जो जजमेंट है ये यूनानिमसली दिया गया है। कैसे दिया गया? यूनानिमसली। यूनानिमसली का मतलब सबने हाँ बोला, मतलब कोई भी ऑपोजिट नहीं था। फॉर एग्जाम्पल पाँच जजेस थे तो पाँचों के पाँचों जजेस जो थे वो अग्री कर रहे थे इस जजमेंट से जो इन्होंने दिया है। कोई भी एक भी ऐसा जज नहीं था जो दूसरी साइड हो, ऑपोजिशन में हो और बोले कि नहीं जो हम कर रहे हैं या जो आप बात बोल रहे हैं बाकी चार वो गलत है, गलत है। ठीक है, तो सभी क्या बोल रहे थे, पाँचों के पाँचों ने बोला कि नहीं अब इसमें चेंज लाने का टाइम आ चुका है। अच्छा, अब मैं आपको बता देती हूँ, आप भी सोच रहे होंगे कि मैम बार बार बोल रही हैं कि क्या करना है, क्या Chief Election Commissioner का अपॉइंटमेंट कैसे है कैसा नहीं है, तो अब मैं आपको बता देती हूँ। आप सभी ध्यान से देखिए, जैसे सीबीआई में रिक्रूटमेंट होती है उसी तरह से रिक्रूटमेंट नहीं सॉरी मतलब जब उनके पोस्ट पे हेड को बिठाया जाता है उसी तरह से अब हम चाहते हैं कि सीईसी मतलब Chief Election Commissioner को भी उसी तरह अपॉइंट किया जाए। आज तक क्या ऐसा नहीं हो रहा था? कभी हो रहा था। आज तक प्रेसिडेंट Chief Election Commissioner को अपॉइंट करते थे, तो अब कौन करेगा? अब भी प्रेसिडेंट करेंगे। लेकिन पहले क्या होता था, पहले एक काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स बैठती थी। ठीक है, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर आप सभी को पता है क्या होता है, एक मेंबर्स होते हैं जो बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट मिनिस्टर्स जो हेड मतलब जिनके पास बहुत ही अच्छा डिपार्टमेंट है, वो उन, वो उन सबको मिलाकर एक क्या बनाया जाता है, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स बनाया जाता है और उसको हेड करते हैं प्राइम मिनिस्टर। ठीक है, तो अब तक क्या हो रहा था कि काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स जो हैं वो अपने हिसाब से एक नाम चुनेंगे और वो प्राइम मिनिस्टर से कंसल्ट करेंगे। मतलब अगर आप इनडायरेक्टली देखें तो वो नाम किसने चुना है, प्राइम मिनिस्टर ने। क्यों? क्योंकि उस चीज़ को हेड कौन कर रहा था, प्राइम मिनिस्टर। और प्राइम मिनिस्टर किस चीज़ का होता है, रूलिंग पार्टी का होता है ना। देश में अगर प्राइम मिनिस्टर जो है वो किस पार्टी का होगा, वो रूलिंग पार्टी का होगा। तो रूलिंग पार्टी का प्राइम मतलब मिनिस्टर जो अभी पूरे देश में क्या होगा, प्राइम मिनिस्टर होगा, वो जो है वो अपॉइंट करेगा मतलब वो अपॉइंटमेंट के लिए जो नाम देगा वो नाम देगा वो प्रेसिडेंट को, ठीक है। जो नाम वो सिलेक्ट करेगा वो नाम देगा वो प्रेसिडेंट को, और प्रेसिडेंट उस बंदे को इलेक्ट कर देगी एज Chief Election Commissioner. अभी तक ये चल रहा था। अब यहाँ पर क्या चेंजेस लाए गए हैं या क्या लेके आने की बात हो रही है, वो बात हो रही है कि अभी भी प्रेसिडेंट ही करेंगे अपॉइंट, है ना। लेकिन अब होगा क्या, अब एक कमेटी बनाई जाएगी, एक कमेटी बनाई जाएगी और वो तीन मेंबर्स की कमेटी होगी। किसकी होगी? तीन मेंबर्स की कमेटी होगी। और उन तीन मेंबर्स में कौन-कौन होगा? एक तो लीडर ऑफ ऑपोजिशन होंगे, एक प्राइम मिनिस्टर होंगे और एक चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया होंगे, ठीक है। तो तीन मेंबर्स जिनकी कमेटी बनेगी, जो क्या करेंगे, अपॉइंटमेंट के लिए नाम सोचेंगे, ठीक है, वो कौन होंगे? प्राइम मिनिस्टर होंगे, ऑपोजिशन पार्टी के लीडर होंगे और दूसरी और तीसरी चीज कि वो, अ, सीजेआई ऑफ इंडिया होंगे, ठीक है। तो ये तीनों मिलके एक कमेटी बनाएँगे और वो कमेटी एक नाम सोचेगी और वो फिर प्रेसिडेंट को बताएँगे और प्रेसिडेंट जो है वो आगे Chief Election Commissioner को अपॉइंट करेंगे। ये सब हुआ क्यों था? अभी हाल में, अ, मतलब हाल ही में क्या हुआ है, अभी हाल ही में एक न्यूज़ बहुत चर्चा में आ रही है जिसकी वजह से ये सवाल उठने लग गया कि क्या Chief Election Commissioner, अ, रूलिंग पार्टी के कब्जे में है। इनडायरेक्टली सब यही बोलना चाह रहे हैं, ठीक है। तो हुआ क्या था, हुआ यहाँ पे ये था कि अरुण गोयल सर थे, एक आईएएस ऑफिसर हैं, तो उन्हें अपॉइंट कर लिया गया और विद इन 24 आवर्स उनकी अपॉइंटमेंट हुई है। और वो कैसे हुई है कि जैसे उन्हें दो तीन दिन, अ, मतलब उन्हें कुछ टाइम बाद, बहुत ही कम टाइम था, अ, उतने टाइम बाद उनका क्या होना था, अ, सारा रिटायरमेंट होना था, लेकिन उन्होंने पहले ही क्या कर दिया, रिजाइन कर दिया और नेक्स्ट डे उन्हें Chief Election Commissioner बना दिया गया। इसको लेके बहुत बड़ा मुद्दा बना पड़ा है आजकल न्यूज़ में, तो इसलिए मैंने आपको इसके लिए भी आपको अपडेट कर दिया है। साथ ही साथ मैं आपको बता दूँ, <clears throat> ये यूनानिमसली रूल्ड आउट हुआ था, पाँच जजेस की बेंच थी इसमें, ये मैंने आपको बताया। दूसरी चीज़ मैं आपको बोलती हूँ कि how are CEC and EC currently appointed. CEC मतलब Chief Election Commissioner और ईसी मतलब इलेक्शन कमिश्नर, ठीक है। अब मैं आपको यहाँ पे लिख के बता देती हूँ। हम्म, ठीक है। तो एक है होते हैं हमारे सीईसी मतलब Chief Election Commissioner, और इनके साथ ही दो और होते हैं, वो कौन होते हैं? इलेक्शन कमिश्नर मतलब ईसी, ठीक है। तो एक ची-, एक हमारे सीईसी होते हैं इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया में और दो हमारे इलेक्शन कमिश्नर्स होते हैं, ठीक है। तो जो सीईसी है इनका तो अपॉइंटमेंट मैंने आपको बता दिया कैसे होगा, है ना, बता दिया ना।
इनका अपॉइंटमेंट कैसे होना था? इनका अपॉइंटमेंट होना था कि एक कमेटी बैठेगी जिसमें प्राइम मिनिस्टर होंगे, ऑपोजिशन पार्टी के लीडर होंगे और साथ में सीजीआई होंगे जो नाम डिस्कस करेंगे और आगे प्रेसिडेंट को बताएँगे और प्रेसिडेंट अपॉइंट करेंगे। नेक्स्ट है ईसी का अपॉइंटमेंट। ईसी मतलब इलेक्शन कमिश्नर। इनका अपॉइंटमेंट कैसे होगा? इनका अपॉइंटमेंट वैसे ही होगा जैसे पहले होता था। इन्हें सीधा ही प्राइम प्राइम मिनिस्टर से जो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर और प्राइम मिनिस्टर ने डिस्कस करा है वो नेम वो प्रेसिडेंट को बताएँगे और प्रेसिडेंट उन्हें एज it is elect कर देगी। मतलब अभी जो बात हुई है अपॉइंटमेंट की वो सीईसी की हुई है, तो ईसी का क्या होगा? ईसी जैसे पहले अपॉइंट होते थे वैसे ही अपॉइंट होंगे, जैसे पहले अपॉइंट होते थे वैसे ही अपॉइंट होंगे, उन्हें प्रेसिडेंट ही अपॉइंट करेंगे और विदाउट एनी स्पेशल कमिटी। ठीक है। दूसरी चीज मैं आपको बताना चाहूँगी, ये लिखा कहाँ गया है? ये लिखा गया है आर्टिकल 324 से लेके 329 में। क्या लिखा गया है? इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के बारे में लिखा गया है कि एक इलेक्शन कमीशन होगी हमारे यहाँ पे और वो सारे इलेक्शंस करवाएगी और सब कुछ जो है इलेक्शन से रिलेटेड सारा काम उनका होगा और वो बिल्कुल भी प्रेशराइज नहीं होने चाहिए क्योंकि वो अनबायसली काम करने चाहिए उन्हें। ठीक है। साथ ही मैं बता दूँ ये पार्ट 15 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन में आता है। ठीक है, तो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के पार्ट 15 में इलेक्शंस के बारे में डिस्कस किया गया है और वो आर्टिकल है होते हैं ये रहे 324 टू 329। यहाँ तक कोई दिक्कत हो तो आप मुझसे पूछ सकते हैं नीचे कमेंट सेक्शन में, मैं सारे कमेंट्स का रिप्लाई करूँगी। ठीक है, नेक्स्ट स्लाइड पर आती हूँ मैं। उसके बाद मैंने बोला आपको <clears throat> कि जो election commissioner of India है, इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया है, ये एक कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है। कैसी बॉडी है? कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है। सॉरी, ओके, तो कैसी बॉडी है ये? ये कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है। कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी का मतलब क्या है? एक ऐसी बॉडी जो हमारी कॉन्स्टिट्यूशन में लिखी गई है। फॉर एग्जाम्पल बहुत सारी बॉडीज ऐसी हैं जो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में नहीं लिखी गई है, लेकिन वो स्पेशली लॉ बनाकर बनाई गई हैं। तो जो जब भी कोई भी बॉडी लॉ बनाकर बनाई जाए तो उसे हम स्टैट्यूटरी बॉडी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? स्टैट्यूटरी बॉडी बोलते हैं। लेकिन ये हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में, मतलब हमारे संविधान में लिखा हुआ था, तो इसीलिए इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया क्या है? एक कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है। क्या है? कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है। ठीक है। अच्छा, इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया का काम क्या है? इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया जो भी इलेक्शंस है, किस किस के? लोकसभा के, राज्यसभा के, मतलब पार्लियामेंट के, है ना, स्टेट के इलेक्शंस है, वाइस प्रेसिडेंट के इलेक्शन है, प्रेसिडेंट के इलेक्शन है, ये सारे इलेक्शंस कौन करवाता है? इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया करवाता है। और किसके तहत करवाता है, मतलब किस चीज़ के अकॉर्डिंग करवाता है? रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल एक्ट के अकॉर्डिंग। ठीक है, तो हमारे रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल एक्ट की वजह से जितने भी ये सारे इलेक्शंस हैं, ठीक है, ये सारे इलेक्शंस हमारे इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया कराता है रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल्स एक्ट के अंडर। नेक्स्ट।
अब मैं बात करती हूँ टेन्योर। टेन्योर मतलब कार्यकाल, कितने टाइम तक जो भी Election Commissioner है या फिर Chief Election Commissioner है वो कितने टाइम तक अपनी पोस्ट में रहेंगे और काम करेंगे। टेन्योर जो होता है हमारा वो होता है मिनिमम सिक्स इयर्स या फिर sixty five years of age. ठीक है, मैंने क्या बोला, या तो उनके सिक्स इयर्स कंप्लीट हो जाए तो तो वो हट जाएँगे अपनी पोस्ट से, या फिर वो सिक्सटी फाइव इयर्स के हो जाए तो वो हट जाएँगे। तो अब हम सोच रहे हैं कि मैम अगर फॉर एग्जांपल कोई आ, कोई हमारा Chief Election Commissioner है और वो sixty two years of age का है, ठीक है, अभी अभी वो बने हैं, तीन साल होंगे उन्हें तो वो सिक्सटी फाइव के हो जाएँगे, पर उन्हें छः साल तो हुए नहीं, तो अब आप क्या करेंगे, क्या वो अब हटेंगे या नहीं हटेंगे? मैं बोल रही हूँ या तो वो सिक्सटी फाइव ईयर्स के हो जाएँ या फिर उनके छः साल पूरे हो जाएँ, उनमें से दोनों में से कोई भी काम जो पहले हो जाएगा, या तो वो उनके पूरे छः साल हो जाए या फिर वो पूरे सिक्सटी फाइव ईयर्स के हो जाएँ। जो भी चीज़ पहले हो गई उसी टाइम पे हमारा जो कमिश्नर है वो हट जाएँगे अपनी पोस्ट से और उनका कार्यकाल ख़त्म हो जाएगा, उनका कार्यकाल ख़त्म हो जाएगा। ठीक है, अभी तक वैसे मैं आपको बता दूँ कि अभी तक ऐसा कुछ नहीं हुआ है कि पूरे छः साल किसी ने अपना टेन्योर कंप्लीट किया हो। ठीक है, ये एक्स्ट्रा नॉलेज थी। ओके, साथ ही साथ अब मैं बहुत इंपॉर्टेंट बात करने वाली हूँ और वो बात है रिमूवल फ्रॉम the office, मतलब ऑफिस से, मतलब अपने पोस्ट से उन्हें कैसे हटाया जा सकता है। ठीक है, बात करूँगी मैं दोनों की, Chief Election Commissioner की भी और Election Commissioner की भी। ठीक है, तो मैं सीईसी की भी बात करूँगी और मैं ईसी की भी बात करूँगी, सीईसी की और ईसी की। ठीक है, हम्म, तो मैं आपको बता रही थी सीईसी का रिमूवल जो है हमारा वो होता है ऐसे जैसे हमारा supreme court के किसी भी जज का रिमूवल होता है। अच्छा, तो सुप्रीम, supremecourt के जज का रिमूवल कैसे होता है? supremecourt के जज का रिमूवल होता है by the process of impeachment, by the process of impeachment, I M P E A C H M E N T, impeachment. तो इम्पीचमेंट के प्रोसेस से हमेशा रिमूवल होता है supremecourt के किसी भी जज का। ठीक है, अब मैं बात करती हूँ कि यार ये इम्पीचमेंट होता क्या है। इम्पीचमेंट का मतलब है कि लोकसभा या राज्यसभा, मैंने क्या बोला, आइदर लोकसभा और राज्यसभा, तो इन दोनों में से कहीं पे भी बिल पास होगा, ठीक है, और क्या होगा, वहाँ पर टू थर्ड मेजॉरिटी होनी चाहिए, ठीक है? मतलब टू बाय थ्री की मेजॉरिटी होनी चाहिए। और अगर वो पास हो गया कि हाँ इन जज को हटाना है तो लोकसभा में भी जैसे मैंने इंट्रोड्यूस करवाया, उसके बाद वो राज्यसभा में जाएगा, वहाँ पर भी अगर वो हो गया इंट्रोड्यूस, ठीक है, और उसके बाद वो पास हो गया, तब जाके वो आगे पार्लियामेंट में मतलब सब काम कर लेगा और फिर प्रेसिडेंट उन्हें हटा देंगे। इम्पीचमेंट का मतलब क्या था कि two by third special majority से गुजरना पड़ेगा उस चीज़ को, उसके बाद जाके किसी को भी हम इम्पीच कर सकते हैं, मतलब किसी भी चीज़ को, किसी भी पर्सन को हम रिमूव कर सकते हैं, ठीक है। तो ये बहुत ही कम केसेस में होता है इम्पीचमेंट का प्रोसेस, और सही बताऊँ तो बिल्कुल ईजी नहीं होता। क्यों? क्योंकि इसमें दो, एक चीज़ लिखी हुई है, सॉरी दो चीज़ें लिखी हुई हैं। इसमें लिखी हुई है कि आप इम्पीच तब करेंगे जब या तो आपका प्रूवन मिसबिहेवियर हो या फिर इनकैपेसिटी हो, ठीक है। या तो हम बोल सके कि भाई इन्होंने मिसबिहेव किया है या इनकैपेसिटी है कि इनको मतलब माइंड सही नहीं है, ठीक है, और मतलब ये सही से काम नहीं कर रहे। तो अभी तक इम्पीचमेंट बहुत ही मुश्किल प्रोसेस है, इजीली ये होता नहीं है। तो सी ई सी, सी ई सी मतलब Chief Election Commissioner का जो रिमूवल है वो इम्पीचमेंट की तरह होगा, जैसे ही जैसे हमारा supreme court के जज का होता है। और इलेक्शन कमिश्नर का आप देख सकते हैं, इलेक्शन कमिश्नर का इम्प्रूव सॉरी रिमूवल ये कैसे हो सकता है, ये सीधा प्रेसिडेंट कर सकते हैं, सीधा प्रेसिडेंट कर सकते हैं। किसकी रिकमेंडेशन पे? Chief Election Commissioner की रिकमेंडेशन पर। ध्यान देने वाली बात है ना, ध्यान देने वाली बात। मैंने बोला सीईसी जो है वो इम्पीचमेंट के थ्रू रिमूव होंगे, है ना। सीईसी जो है इम्प्रूव इम्पीचमेंट के थ्रू रिमूव होंगे, और उसमें होता क्या है, टू बाय थ्री जो है वो स्पेशल मेजॉरिटी चाहिए होती है हमें, स्पेशल मेजॉरिटी, तब जाके इनका रिमूवल हो सकता है सीईसी का। लेकिन ईसी में जो प्रेसिडेंट है वो सीधा इन्हें रिमूव कर सकते हैं, ठीक है, मतलब अपने ऑफिस ऑफ वर्क से क्या कर सकते हैं, रिमूव कर सकते हैं। किसकी रिकमेंडेशन पे? सीईसी की रिकमेंडेशन पे, Chief Election Commissioner की रिकमेंडेशन पर। यहाँ तक क्लियर? कोई भी डाउट हो तो आप सब मुझसे पूछ सकते हैं, बहुत इजीली मैं आपको समझा रही हूँ और बहुत ही इजी लैंग्वेज में, ताकि आप सब अच्छे से कम्युनिकेट कर सकें मेरे से और अच्छे से समझ सकें, ठीक है। यहाँ तक क्लियर हो गया होगा I hope. ना हुआ हो तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में मुझसे पूछ सकते हैं। यहाँ आ गए फंक्शंस, किस चीज़ के function? Election commission of India के। तो मैंने आपको बताया ही दिया है कि जितने भी इलेक्शंस होते हैं हमारे यहाँ पे वो सारे किसके थ्रू होते हैं? इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के अंडर आते हैं, उनके थ्रू होते हैं।
अच्छा, साथ ही साथ मैं आपको एक और चीज़ बताना चाहूँगी कि जो इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया है ये अब मल्टी मेंबर्ड बॉडी है। मल्टी मेंबर्ड बॉडी का मतलब एक से ज़्यादा लोग रहते हैं यहाँ पे। जैसे अभी मैंने आपको बताया कि यहाँ पे एक Chief Election Commissioner होंगे और दो इलेक्शन कमिश्नर होंगे। लेकिन क्या ये पहले से भी थ्री मेंबर्ड बॉडी थी या मल्टी मेंबर्ड बॉडी थी? तो नहीं, इसका आंसर नहीं है। मतलब चालीस सालों तक, ठीक है, ऑलमोस्ट फोर डेकेड्स तक क्या हो रहा था कि यहाँ पर सिर्फ एक ही मेंबर बॉडी थी और वो मेंबर कौन होते थे? Chief Election Commissioner होते थे। लेकिन विद टाइम हमने उसमें चेंजेस लाए और अब क्या हो गया है, अब वो मल्टी मेंबर्ड बॉडी हो चुकी है और इस टाइम पे उसमें तीन मेंबर्स हैं। और अब जो हम उनकी बात कर रहे हैं कि कैसे हम उन्हें अपॉइंट करवाएँ, तो उसमें भी हम एक कमेटी बिठाएँगे जिसमें तीन ही मेंबर्स होंगे। मैं आपको बार बार बोल रही हूँ ताकि ताकि आपके माइंड में बिल्कुल बस जाए और आप ये भूले ना, ठीक है। तो क्या हो जाएगा उसमें, उसमें होंगे हमारे प्राइम मिनिस्टर, लीडर होंगे ऑपोजिशन पार्टी के और सीजेआई होंगे इंडिया के, है ना। तो सीजेआई का मतलब तो ये होता ही, आपको पता ही है, चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया। तो ये तीनों होंगे और डिसाइड करेंगे। यही मुझे आपको बताना था। नेक्स्ट, हम्म, ये मैंने आपको बता दिया है थ्री मेंबर्ड बॉडी के बारे में। ओके, ठीक है। तो अगर आपको कोई भी डाउट हो, कोई भी क्वेश्चन हो, कोई भी क्वेरी हो, तो आप बेझिझक होके मुझसे पूछ सकते हैं नीचे कमेंट सेक्शन में। मैं आपका आंसर बिल्कुल दूँगी, आपके कमेंट का रिप्लाई बिल्कुल दूँगी, आप टेंशन मत लीजिएगा। और कोई भी टॉपिक हो जिस पे आप चाहें कि मैं वीडियो बनाऊँ और आपको समझाऊँ वो टॉपिक ऐसे ही ईजी लैंग्वेज में, तो आप प्लीज़ मुझे बताइएगा, मैं ज़रूर उस पर वीडियो बनाऊँगी। Thank you so much, मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए चलती हूँ, नमस्कार।